असलाम लेकुम विवर्स वेलकम टो माई चैनल आल इन वन आल इन वन मैं आज जो बनाने सिखा जा रही हूं रेसिपी उसका नाम है चपली कबाब जो के बहुत ही पसांद की जाती है और यह विवर्स बहुत ही टेस्टी चपली कबाब बनेंगे और बिल्कुल घर के मसालों स कोई इसमें डबेगा मसाला यूस नहीं होगा तो उसके लिए अगर आपको मेरी वीडियो पसांद आए तो मेरे चैनल को प्लीज जरू सक्स्क्राइब करें और उसके साथ ही बेल आइकॉन को भी दबाएं जो के बिल्कुल फ्री है तो चलें बिसमिल्ला करते हैं अपनी र जाने अद्रक लसन को मैंने नकुंदी में पीस चेOur acse तकरीबं रखने तक्रीबल टीस पोझला यह होकर वांटे यहेंरा वन टी स्पोझल अनार दाना वन टीस्पोझला बहद जीरा वांटेबल स्पों साबखय कर हम दनिआ वराफ ती स्पोझल मंत मां में हृटी स्पोझ इसमें कुटी भी लाल मिर्च जाएंगी और वान टी स्पून इसमें जाएगा गरम मसाला ठीक है ये तो होगे मसाले इसके साथ-साथ इसमें जाएगा तकरीबन चार टेबल स्पून मकई का आटा वीवर्स आप मकई के आटे की जगा इसमें बेसन भी यूज़ कर सकते हैं कोई उसमें ऐसी बात नहीं है और ये जो आपको मसाला सा नजर आ रहा है इसमें मैंने ली हैं दो मिडियम साइज प्यास चार हरी मिर्चे आदी गटी पोदीने की और आदी गटी दनिये की जिसको मैंने चॉप का लिया है बारीक ठीक है तो इस दो हमें एग चाहिए इसके लिए तो चलें शुरू करते हैं अब मैं इडिडियेंट्स बीच में डालती हूँ सारे मसाले इसमें डाल बिसमिल्लाय रमाने रहे हूँ इंशाल्ला यह बहुत ही टेस्टी कबाब बनेंगे और आपको बहुत पसांद आएंगे तो जब आप बनाएं तो प्रीस कुमेंट्स जरूर कीजिएगा कि आपके कबाब कैसे बने बिल्कुल हम देसी तरीके से यह बनाएंगे कबाब बिल्कुल घरेलू जैसे गार में हमारी खावातीन बनाती है यह सारा मसाला है प्याज हरी मिर्चे धनिया और पुदीना यह बारी चॉप दे निकार लिया है ठीक है यह भी हम सारा इसमें आट कार लेंगे और यह वीवर्स यह है मकई काटा 4 टेबी स्पॉन यह भी इसमें चला गया अब इसमें वीवर्स यह दो अंडे हैं अंडों को हम एक एकार के ना अलाग प्याली में तोड़ेंगे बास दफा ऐसा होता है कि अंडा खराब निकलाता है जिसकी वज़ा से आपका पूरा बैटर जाना हो जाने का डार है इसमें अब इसको पहले आप जरा चमच से मिक्स करें फिर आप हातों की वदद से इसको अच्छी तरह आपने जैसे आठा गूंते हैं ना वैसे मिक्स करना है जी वीवर्स को जाल सकते हैं है कि मैं इसमें एक टमाठर अभी आपके सामने चौप करके डालूंगी तमाटर इसको बाद लोग टमाठर लगाते हैं बाद लोग बीच में डालते हैं वैसे बीच में ज्यादा अच्छा लगता है उपर इतना वह अच्छा नहीं लगता हुआ और बचे पसांद नहीं कर अब इसको आपने अच्छी तरह आपके हैंड वास होने चाहिए कोई रिंग वो गईरा हूं में नहीं होनी चाहिए और अच्छी तरह आप इसकी मेरीनेशन जिसे कहने के आपने करनी हैं तांके सारे इंगिरिंडियन्स आप इसमें यवजान हो जाएं अच्छी तरह से मिक्स हो गया है अब आप इसको तक्रीबन आदे गंड़े के लिए आप इसको तक्रीबन आदे गंड़े के लिए प्रीज में छोड़े आदे गंड़े के बाद हम इसकी कबाब बनाएंगे और फिर उनको फ्राइब करेंगे तो पिर इसके बाद ने सिरे से इने ना बनाएंगे और फ्राइब करेंगे गोल कबाब बनाएंगे मेडियन साइज के ना बहुत बढ़े और इनको तवे पर फ् वीवर्स ये 5 मिनट्स के बाद आपने कबाबों की साइट बदलनी है इनको बार बार नहीं आपने चेड़ना क्योंकि ये टूर भी सकते हैं वैसे ये देखने के बहुत अच्छे कबाब बने और बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है इनकी तो अब मैं इनने निकालती हू इनको मैं निकालती ही हूं एक आप लेखने हिस्पें का, मुझ्या लग हो किछी कबाब बने आप तो वीवर्स चबली कबाब देड है और हुत ही अच्छी बने हैं आपने जरू ट्राहि करने हैं और मुझे कमेंट्स में आपने जरूर बताना है कि आपके कबाब कैसे बने इसके साथ मैंने ग्रीन राइता भी बना लिया है जो के बहुत ही कंप्लिमेंट करते हैं तो में अगर आपको में रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प पता है कि अशय सब्सक्राइब करन लिए भी बने बने आपको मम बने और आपको डाम दल चैनल कोताई कम टैनल को अर्णार भी विटान के सब्सक्राई लगव कर दिए था अच्छाटर की न समेंटर्य है तर्छ साब्सक्राइब करता हुआ Sutसे मैं रुन जाह सुद्सों